हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे इस चैनल में। थंबनेल के ज़रिए आप जान ही चुके होंगे कि आज मैं आपको किस टॉपिक पे बताने वाली हूँ। आज मैं आपको ब्रेस्ट से जुड़े कुछ ऐसे पहलू बताऊंगी जिसके बारे में आपने कभी पहले नहीं सोचा होगा और इसके बारे में आपको ना ही पता होगा और किसी से पूछने में भी आपको शर्म आती है। तो चलिए जल्दी से मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिन्हें सुनकर आप हैरान होने वाले हैं। क्या आपको पता है कि सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि औरतों के शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है ब्रेस्ट का एरिया, और पुरुषों को भी ये बहुत ही सेक्सी लगता है। आप यदि किसी से मिल रहे होंगे तो वो आपके ब्रेस्ट की ओर ही देखता है। कुछ महिलाओं को अपने ब्रेस्ट अच्छे नहीं लगते और वो अपने ब्रेस्ट को सही आकार भी देना चाहती है, और बहुत से लड़कियां या औरतें अपने ब्रेस्ट को बड़ा दिखाने के लिए डबल पैड का भी यूज़ करती है। फिर भी बहुत सी महिलाएं इससे खुश नहीं होती है। तो मैं आपको बताऊंगी कि आखिर क्या कारण है वो इन सब बातों से खुश नहीं हो पाती। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि महिलाओं की ब्रेस्ट के लिए दो तरह की ब्रा आती है। सबसे बड़ी ब्रा होती है एल साइज़ की और सबसे छोटी साइज़ की ब्रा होती है ट्रिपल ए। दुनिया की सत्तर प्रतिशत महिलाएं ऐसी होती हैं जो अपने बूब्स के आकार से खुश नहीं होती है। यदि उनकी बूब्स बड़े हैं, ज़्यादा मोटे हैं तो वो फिट रखना चाहती है, और अगर उनके बूब्स पतले हैं तो वो मोटे बनाना चाहती हैं। तो इसी के चलते सत्तर प्रतिशत महिलाएं अपने बूब्स के आकार से खुश नहीं रहती। इसी के साथ जो औरतें धूम्रपान करती हैं उनकी बूब्स का आकार बड़ा हो जाता है। इसके अलावा अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोन्स हमारी बॉडी में तेज़ी से चेंज होते हैं और ये हार्मोन्स हमारे निप्पल के रंग को डार्क कर देते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी फीलिंग के बारे में। बहुत सी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनके निप्पल को छूने या सहलाने से उनमें फीलिंग आ जाती है और उनकी फीलिंग इतनी बढ़ जाती है कि वह ऑर्गेस्म तक पहुंच जाती है। इसके अलावा महिलाओं की बूब्स का वजन लगभग चार सौ निन्यानवे जी एम यानी कि ग्राम होता है, जो पूरी बॉडी का चार से पाँच प्रतिशत फैट माना जाता है। अब मैं आपको सबसे दिलचस्प बात बताऊंगी कि पूरे वर्ल्ड में अस्सी प्रतिशत महिलाएं हैं जो गलत साइज़ की ब्रा पहनती है, यानी कि उन्हें समझ ही नहीं आ पाता कि उनके ब्रेस्ट के लिए कौन से साइज़ की ब्रा सबसे बेस्ट रहेगी।
ज़्यादातर महिलाओं के लेफ्ट बूब्स का आकार बड़ा होता है और राइट बूब्स का आकार थोड़ा छोटा होता है। यदि महिलाएं पेट के बल सोती हैं तो वो अपने बूब्स के शेप को चेंज कर सकती हैं। यानी कि ऐसा माना जाता है कि यदि औरतें या लड़कियां अपने पेट के बल सो रही हैं तो उनकी बूब्स की शेप चेंज हो जाती है। इतना ही नहीं, हमारे शरीर के हार्मोन्स डेली चेंज होते रहते हैं, तो इसलिए हमारे बूब्स यानी कि हमारे ब्रेस्ट का साइज़ भी हर हफ्ते चेंज होता रहता है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी हार्मोन्स चेंज पर ही बेस्ड है। और इसके अलावा जो औरतें अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं तो उन्हें दिल व कैंसर से जुड़ी बीमारियों से वो बच सकती हैं। इसके अलावा अगर वो लगातार छः महीने तक अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं तो उनका वजन भी तेज़ी से कम हो जाता है। पूरी दुनिया में आठ तरह के निप्पल के आकार होते हैं। इसके अलावा जो लड़कियां होती हैं वो भी अपने बूब्स को शीशे के सामने ऐसे देखती हैं जैसे कि लड़के उनके बूब्स को देखते हैं। सबसे गंभीर बात यह है कि दुनिया की पचास प्रतिशत महिलाएं कभी भी अपने ब्रेस्ट का चेकअप नहीं कराती है, क्योंकि आगे चलकर Breast cancer का कारण बन जाता है। तो आपको भी Breast cancer से बचने के लिए अपने ब्रेस्ट का चेकअप जरूर करवाना चाहिए। जब महिलाएं यंग होती हैं यानी कि वो लड़की होती है तो उनके बूब्स मिल्क, ग्लैंड्स, फैट और कोलेजन से मिलकर बने होते हैं, लेकिन समय गुजरने पर उनके बूब्स में सिर्फ फैट रह जाता है और फैट कम करने के लिए अपने स्तनों को भी आपको कम करना चाहिए। महिलाओं के बूब्स को दबाने से जो ऑक्सीटोनिक रिलीज होते हैं वह सेम गले लगने पर भी रिलीज होते हैं, यानी कि यदि महिला किसी के गले लग रही है तो वही सेम ऑक्सीटोनिक उनकी बॉडी से निकलते हैं। सोते समय महिलाओं के निप्पल भी सेक्स की वजह से लिंग की तरह उत्तेजित हो जाते हैं। निप्पल महिलाओं के बूब्स का सबसे उत्तेजित भाग नहीं होता, बल्कि निप्पल से थोड़ा सा ऊपर वाला भाग ही उनमें ज़्यादा उत्तेजना भर देता है। तो ये था महिलाओं से जुड़ी उनकी कुछ दिलचस्प बातें जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे। तो गाइस ये था आज का मेरा वीडियो। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।